parallel lines यानी समानांतर रेखाओं के बीच की दूरी कभी नहीं बदलती, यानी parallel lines एक दूसरे से कभी नहीं मिलती। इन lines को रिप्रेजेंट करने के लिए एरो का यूज किया जाता है। इस डायग्राम को देखिए, सिंगल एरो वाली ये सभी lines एक दूसरे के parallel हैं, जबकि डबल एरो वाली ये lines भी एक दूसरे के parallel हैं, न कि सिंगल एरो वाली पहली lines के। parallel lines ढेरों angles बनाती हैं। इस वीडियो में हम इन टर्म्स का मतलब समझेंगे। इसके अलावा इनकी मदद से हम दूसरे angles भी कैलकुलेट करेंगे। आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि एक स्ट्रेट लाइन 180 डिग्री के एंगल को मेजर करती है। parallel lines के क्वेश्चन सॉल्व करने में यह आपके बड़ा काम आने वाला है। तो इन हाईलाइटेड ऑल्टरनेट angles को देखिए, क्या नोटिस किया आपने? वेल, ऑल्टरनेट angles हमेशा एक दूसरे के बराबर होते हैं। ये दो के सेट्स में एग्जिस्ट करते हैं। याद रखिएगा, इनका नाम है ऑल्टरनेट angles. ये कॉरेस्पॉन्डिंग angles हैं। देखिए, तो इनके बारे में क्या कहना है आपका? वेल, ये angles भी एक दूसरे के बराबर होते हैं। ये इंटीरियर angles हैं। इनके बारे में आपने क्या नोटिस किया? इंटीरियर angles का सम 180 डिग्री का होता है। अब आखिर में बारी है वर्टिकली ऑपोजिट एंगल की। इन angles को ध्यान से देखिए। वेल, किसी एक पॉइंट पे बने हुए ऑपोजिट angles हमेशा एक दूसरे के बराबर होते हैं। इन चार angles, straight line angles, complete angle और ट्रायंगल के तीनों angles के सम की मदद से आप क्या ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं? वेल, ये करेक्ट आंसर्स हैं। क्या आपके आंसर्स भी यही थे? सॉल्यूशंस के मेथड बेशक अलग हो सकते हैं, लेकिन हमें करेक्ट टर्मिनोलॉजी से डेविएट नहीं होना चाहिए। ओके, ये एक और प्रॉब्लम है। इन चार angles की मदद से क्या आप दूसरे सभी angles पता कर सकते हैं? वीडियो रोकिए और आंसर्स पता कीजिए। वेल, सही आंसर्स ये हैं। हमारे वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स से शेयर जरूर करें। अगर आपके कोई क्वेश्चंस हों तो नीचे कमेंट्स में लिखें।